पुस्प विहार अपरतुन वाला ये एरिया नगर निगम में आता है देरादुन नगर निगम में जो कि वाड नमबर 68 में भी पड़ता है अभी यहां से हमको लेफ्ट हैंड साइड पर टर्ण लेना है अगर हम राइपूर रूर से आ रहे हैं राइपूर रूर से आते बोड आपको दिखावा मिलेगा बहुत अच्छी कॉलोनी है आसपास की लोकिलिटी बहुत अच्छी है और इसी के बाद आपको सूर्य कलोनी लैन नमबर 2 का बोड दिखेगा ये रोड सीधी जा रहे है जब आप पुस्प विहार में परवेश करते हैं तो वाह से सीधा इ सैनिक एनकलव का बोड जहां पर दिखेगा वार नमबर 98 वहां पर आपको साइन के लिए दुकाने भी यह देखे चोटी दुकाने यहां पर राइट हैंड साइड में टर्ण लेना है कुछ 100 फिट आगे जाने के बाद आपको कुछ ऐसा एक व्यू दिखेगा घर जी हां और इसके आगे की रोड 12 फिट की है इस एरिये में रोड 15 फिट 16 फिट और मैक्सिम 18 फिट ही होती है और 90 फिट में रोड से है जो है वो 18 फिट की है जो आप सेंनिक एनकलव में जब एंचर किय थे इस रीक वोड आप करते वैं यह अ 14 पिट की हमारे पास जमीन सेल के लिए आई है जा दोस्तों मैं अनुपाठक आपके लिलाया हूँ फिर से एक बहुत ही खुबसुरट डील किरप्या लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को क्योंकि मैं इसी तरीके से लाता रहता हूँ प्लोट और प्रॉपर्टी से रिलेटीड वीडियो अपने इस चैनल पर दोस्तों इस पांच विस्वा के प्लोट की बात करें तो मेन रोड जो अठारा फिट की है उससे मात्र सौ फिट की दूरी नबे से सौ फिट की दूरी में यह हमारे पास राइट हें साइट में जो आपको खेत की जमीन दिखाए दे रही है यह कुछ सौ फिट वाइड है और इसके बाद हमारा प्लोट स्टार्ट हो जाता है जहां पर यह पोल लगा है इस पोल से और लास्ट में जो यह बिजली का पोल है वहां तक हमारे पास लैंड है यह जो दूसरा घर बना है थोड़ा सा पीछे इसका रास्ता भी हमारे प्लो पर इसक्वाइर यार्ट के हिसाब से है और यह अपर तुन वाला में पढ़ती है जिसका पोस्ट ओफिस समसेरिगर में है इस प्लोट के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप मुझे मेरे दिये वे नंबर पर कॉल कर सकते हैं मुझे मैसेज कर सकते हैं मैंने अमना अर्मत 16,000 से लेकर 17,000 रुपे गज रखी हुई है इनका इनके दैमेंशन की बात करें तो यहाँ पर हमरे पर दैमेंशन 25 बाई 50, 25 बाई 45, 30 बाई 45 और इसी के साथ हमारे पास 100 से लेकर 200 गज तक के प्लोट है तो प्लीज कॉल करना ना भूले मुझे मेरे दिये वे नंब झार पूले मेरे चले